देश के एकमात्र नारीवादी ग्रामीण न्यूज चैनल का समर्थन करने के लिए हमें यूट्यूब पे लाइक और सब्सक्राइब करें, वेबसाइट पे सदस्य बने। khabar lahariya, आपकी खबर आपकी भाषा।
लॉकडाउन के चलते चारों तरफ अफरा तफरी सी मची हुई है। जहां पर पुलिस अपराधियों को पकड़ने के लिए कई महीने लगाती थी, वहीं पर लॉकडाउन और कोरोना वायरस ने एक ही झटके में अपराधियों को जेल से बाहर कर दिया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की, जहां पर कोर्ट के आदेशानुसार तीस मार्च को सात साल से कम सजा वाले अपराधियों को आठ हफ्ते की छूट देकर जेल से रिहा कर दिया गया है। तो हमने महोबा के राजकुमार और राजेंद्र पाल से बात की कि उनके जेल का सफ़र कैसा रहा, तो आइए जानते हैं। कैसे जाना पड़ा, क्या क्या हुआ था?
और वो लड़ाई झगड़ा हो गया था त्यौहार में, होली के दिन। कुछ लोगों ने छोटे भाई को भी मार दिया था, लाठी पत्थर चल रहे थे दोनों तरफ से, तो उसकी वजह से जेल जाना पड़ा था।
तो कितने लोग गए थे आप जेल?
हम चार लोग गए थे।
एक ही फैमिली से?
नहीं, एक फैमिली से तीन लोग गए थे।
आपके भाई?
हाँ,
अरे नहीं, दो भाई दे गए।
एक जो बगल में रह रहा वो गया था।
और दो आप अपने घर से थे।
हाँ, दो हम सगे भाई गए
तो किस चीज़ को लेके ऐसे लड़ाई हुई थी?
थे। थोड़ी बहुत पैसा का लेन देन से झगड़ा हो गया था, तो वो लोग दोपहर से मारने के लिए लगे थे। तो हमने इसको बोला कि आप खेत के लिए जाओ, तो जी गया तो गांव के बाहर वो लोग लगे थे,
ऐसा ही लगे कि
मारने लगे। बस उसी बात को लेकर झगड़ा हुआ।
कितने दिन आप जेल में रहे, कैसे रहे?
नहीं, हम ठीक रहे, वहाँ कोई दिक्कत नहीं पड़ी, खाना पीना टाइम से मिल रहा था।
जबकि इस समय तो बहुत मुसीबत है, लोगों के घर में खाने नहीं है, काम नहीं मिल रहा है और ऐसी स्थिति में छोड़ दिया है।
तो गांव देखो ऊपर से आदेश है तो उसका पालन तो गवर्नमेंट को करना पड़ेगा।
हाँ नहीं, पर आपको क्या लग रहा है कि ऊपर से आदेश क्यों अभी क्यों दिया गया है?
वो तो अभी कोरोना के वायरस की वजह से जेल में ज़्यादा भीड़ भाड़ ना हो, इसलिए छोटे केस वाले छोड़ दिया गया था।
पर आपको लगता है कि इस ये टाइम सही था छोड़ने के लिए अपराधियों को?
नहीं, हमारे हिसाब से तो बिल्कुल सही टाइम था, क्योंकि जेल में बहुत भीड़ भाड़ थी, इतनी दूरी कहाँ बना सकती है। एक एक बैरक में पता चलो साठ साठ सत्तर सत्तर लोग हैं।
कितने दिन के लिए आए हैं आप?
अब छप्पन दिन के लिए छोड़ा गया था।
फिर फिर कैसा लग रहा है वो दिन सोच के कि वापस जाना पड़ेगा?
वो देखो वो कोर्ट खुल जाएगा तो यहीं से करवा लेंगे, अगर हो जाएगा, नहीं होगा तो फिर चले जाएंगे, फिर अंदर से हो जाएगा।
पर कैसा लग रहा है वो दिन सोच के कि फिर से हमें जेल जाना पड़ेगा, फिर से वहाँ रहेंगे?
अरे नहीं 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 नहीं, ये तो ऐसा ही आना जाना वो कोर्ट कोर्ट का काम है, इससे कुछ नहीं फर्क पड़ता। देखो नहीं, अगर यहाँ से जमानत होगी तो फिर जाना पड़ेगा।
तो आपको जेल जाते हुए डर नहीं लग रहा है कि जेल में रहना पड़ेगा?
अरे वहाँ भी तो इंसान रहते हैं, कौन जानवर है रहते।
तो कैसे दिन कट रहे हैं आपके?
अब दिन तो कट जाते हैं, जैसे खेती वेती का काम है तो चले जाते हैं, खेती वेती का काम होता रहता है, घर में बैठे रहते हैं बस।
कैसे कट रहे हैं? मज़े से? आप अपने दोस्तों से मिल पा रहे हैं, रिश्तेदारों से?
हाँ, दोस्त वगैरह सब आ जाते हैं, थोड़ा बहुत देर बैठ लिया बस।
किस चीज़ को लेकर लड़ाई हुई थी?
ऐसे ही पैसे पे भी हो गई थी पहले लड़ाई, और फिर एक बार ये लोग आ गए वहाँ से मारने के लिए, उस मोहल्ले के थे वो लोग, तो लगे थे गली में मारने के लिए। तो पहले उनने मारना शुरू कर दिया तो मेरा पाँव फ्रैक्चर हो गया था, ऐसे हो गया।
तो जेल का सफ़र कैसा रहा तुम्हारा? जैसे आप बता रहे हैं कि प्लास्टर नहीं था, दवाई नहीं थी,
इसी लॉकडाउन की वजह से मतलब बाहर नहीं ले जा पा रहे थे वो लोग, तो वहीं पे रहना पड़ता था। अस्पताल में भी नहीं थी जगह, तो यहाँ आके करा दिया बाहर आके।
तो जो जितने दिन भी आप जेल में रहे कैसा रहा सफ़र?
ठीक रहा वहाँ तो, कहा जेल जेल ही होती, घर घर ही होता।
पर क्या मतलब जिस तरह से पुलिस व्यवहार करती है वो कैसा रवैया था, कैसे देख रही थी? क्योंकि चोट आपके उसमें भी लगी थी पैर में, तो पुलिस कैसा व्यवहार करती थी?
हम्म।
दवा ववा टाइम से देती थी?
ना दवा पुलिस वाले नहीं देते थे, अपनी को लेना जाना पड़ता था। अस्पताल था ना वहीं जेल के अंदर, तो जैसे दर्द दर्द किया तो ले आते थे दवा, और कुछ वो नहीं था कि प्लास्टर वास्टर हो जाए वहाँ पे। ये नहीं, यहीं आके करवाया फिर।
तो प्लास्टर नहीं चढ़वाया था? तो जैसे अब आपको दोबारा जेल जाना पड़ेगा छप्पन दिन के बाद, तो कैसा लग रहा है?
हम्म। अब कैसा बताने को लग, लग तो बुरा ही रहा है, लेकिन क्या किया जाए, जाना तो पड़ेगा ही।
तो जैसे अब आप आ गए हो, लॉकडाउन का टाइम है, तो आप किसी से मिल पा रहे हो कि नहीं मिल पा रहे हो?
ना काहे के लिए मिल पा रहे, पैर में प्लास्टर है तो घर ही पे लेटे रहते, कहीं निकल भी नहीं पाते।
तो कैसे दिन कट रहा है?
अब दिन तो ऐसा है कि कट रहा, अब जैसे कट रहा, दिन तो नहीं कट रहा, फिर मजबूरी है कि चल फिर भी नहीं पा रहे बिल्कुल, तो घर ही पे लेटे रहते।
तो कभी आपने ऐसी कोशिश की है कि आप बाहर जाना चाह रहे हो प्लास्टर करवाने के लिए, पर नहीं जाने दिया?
जी जी, बहुत बार किया, जेलर साहब को भी कहा है, बस वो ऐसा हुआ था पुलिस वालों ने डॉक्टरी ना कराई थी और ऐसे ही जेल भेज दिया था। तो जेलर साहब ने कहा था पहले इसके एक्सरा कराओ, प्लास्टर चढ़वा के आओ, डॉक्टर ने लिख दिया था। उन जेलर ने तो फ़ोन भी किया है कई बार, तो वो कहते सर हमें टाइम नहीं है, तो वो लोग नहीं आए। फिर जेलर ने अपनी तरफ से एक बार गार्ड लगवाया था, तो फ्रैक्चर हो मतलब पैर था, एक्सरा भर हो पाया था, डॉक्टर नहीं था अस्पताल में, तो प्लास्टर नहीं हो पाया था। फिर दोबारा जेलर ने जाने नहीं दिया।
मतलब अस्पताल जाने को नहीं मिला। अब ऐसी सिचुएशन में छोड़ दिया है कि ना आप किसी से मिल सकते हो, ना आप कहीं बैठ सकते हो, ना आप कुछ कर सकते हो। क्या लग रहा है कि कैसा है ये समय? मतलब ये तो ठीक है कि आपको छोड़ा, आपका प्लास्टर हो गया, पर आपको क्या लग रहा है?
अब कुछ नहीं, यही लग रहा है कि कम से कम प्लास्टर हो गए, इतनी खुशी है, और तो है वो दे वो तो है ही है।
बिना काम किए आप लोग कोई भी घर से बाहर ना निकले। बार बार अपने हाथों को साबुन से धोएं और एक दूसरे से दूरी का ध्यान रखें। जब भी खांसे या छींके तो रुमाल या टिश्यू का इस्तेमाल करें और इस्तेमाल किए गए टिश्यू को कूड़ेदान में डालें। जब भी सर्दी, सर दर्द, बुखार या फिर सांस लेने में तकलीफ हो तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। सब सुरक्षित रहें और घर के अंदर रहें। khabar lahariya, आपकी खबर, आपकी भाषा।